हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका dataflair में, जहां पर आज मैं आपके सामने बहुत सी अलग-अलग टेक्नोलॉजीज जिनके करियर पाथ क्या होंगे, जिसमें आप किस तरीके से अपना करियर आगे स्टेबल कर सकते हैं, मैं आपको हेल्प करता हूं, मैं आपका डिसीजन लेने में यहां पर थोड़ी सी मदद कर सकता हूं। ओके, तो यहां पर शुरुआत हम करते हैं। आप देखिए, बहुत छोटे छोटे से इंट्रोडक्शन पार्ट में हम बात करेंगे कि जब हम सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में आने की बात करते हैं ना, तो देर आर ह्यूज ऑप्शन, हमारे पास बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं। We will become a web developer, mobile development, gaming application, AIML application, embedded system, DevOps, virtual applications, right, कि वर्चुअल एप्लीकेशन है, वर्चुअल डेवलपर आप जा सकते हैं एआर वीआर में। Then we have an artificial intelligence in machine learning application, क्योंकि जब से चैट जीपीटी आया है, AIML is an huge demand in the market. Okay, gaming application जो एवरग्रीन ब्रांच है, जहां पर आप बिल्कुल अपना करियर स्टेबल कर सकते हैं। Mobile development अगेन है ह्यूज डिमांड। तो सर सारे ही डिमांडेबल टेक्नोलॉजीज हैं, लेकिन अब इनमें एंटर किया कैसे जाए, कैसे हम इसमें टेक्नोलॉजी को पढ़ सकते हैं, किस टेक्नोलॉजी को मुझे सीखना पड़ेगा। तो चलिए एक एक करके सारी एप्लीकेशन की बात करते हैं। शुरुआत करते हैं वेब एप्लीकेशन से। तो देखिए, जब भी हम Web developer की बात करते हैं ना, तो Web Development एक्चुअली दो कॉन्सेप्ट पे बात करता है, फ्रंट एंड और बैक एंड। फ्रंट एंड मतलब वो पार्ट जिससे यूजर इंटरेक्शन करता है, मतलब interface between user and your website, right. कि यदि मान लो सपोज अगर आप कोई लॉगिन एप्लीकेशन बनाते हैं जहां पर आपने अपना यूजर आईडी दिया है, पासवर्ड दिया है, तो कैसे पता चलता है कि यूजर आईडी पासवर्ड सही है या गलत है, राइट। तो लेकिन सही या गलत पता करने के पहले मुझे यूजर इंटरफेस बनाना है, एक ग्राफिकल एप्लीकेशन बनाना है। ओके, तो ये ग्राफिकल एप्लीकेशन कहलाता है फ्रंट एंड, कि जहां पर आपने अपना यूजर आईडी पासवर्ड दिया and when you press on submit button, अब आपका ये डेटा आगे फर्दर प्रोसेसिंग के लिए जाएगा। अब आगे जब ये फर्दर प्रोसेसिंग के लिए जाएगा, so there is a middle layer architecture, right, जो आपके डेटा को रिट्राइव करेगा और रिट्राइव करके आगे कम्युनिकेट करेगा डेटाबेस के साथ। बात समझ में आ रही है? तो एक्चुअली इस आर्किटेक्चर को आगे कभी हम डिटेल में देखेंगे। This is called MVC architecture, right. आप मेरे Web Development कोर्स में इसको बिल्कुल देख सकते हैं। तो फ्रंट एंड मतलब किसी भी वेबसाइट का वो पार्ट जो यूजर इंटरेक्शन के लिए यूज में हम लाते हैं। तो यदि if you want to become a front end developer, तो आपको पढ़ना है HTML, CSS, JavaScript, ठीक है। और जावास्क्रिप्ट में भी अगर आप डिटेल में जाएंगे तो you can also go for Node JS, जो आपकी फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों में हेल्प करेगा, ठीक है। अगर आप टाइप स्क्रिप्ट लैंग्वेज पे जाना चाहते हैं then you can go for Angular. अब सर जावास्क्रिप्ट और टाइप स्क्रिप्ट में क्या डिफरेंस है, तो इसके लिए प्लीज आपसे रिक्वेस्ट यही कि आप मेरे जावास्क्रिप्ट के वीडियो को देखें, जावास्क्रिप्ट के ट्यूटोरियल को देखें, जहां पर आपको ये सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। देखिए, मैं यहां पर अपने किसी कोर्स के प्रमोशन की बात नहीं कर रहा हूं, ओके, लेकिन मेरा सिंपल सा एक मोटो है कि यदि किसी टेक्नोलॉजी में आप जाने का मन बना रहे हैं तो पहले आप उस टेक्नोलॉजी के बारे में समझें कि ठीक है सर मुझे जावास्क्रिप्ट डेवलपर बनना है, सो व्हाट इज जावास्क्रिप्ट, मुझे एचटीएमएल CSS developer बनना है, तो आपके लिए सारे कोर्सेज dataflair की वेबसाइट पे फ्रीली अवेलेबल हैं। ओके, तो front end developer, then if you want to become a back end developer, जैसे मैंने आपको कहा कि once your data reach to the server, अब सर्वर पे इस एप्लीकेशन को कैसे रन करना है, सर्वर साइड एप्लीकेशन किस तरीके से डिजाइन होंगी, तो यहां पर आपके पास ऑप्शन है Java. You can go for Java में जहां पर आप H T M, sorry, servlet, JSP, Spring, Spring Boot, Hibernate, इन टेक्नोलॉजीज को यूज कर सकते हैं। If you want to become a Python developer, अगर आपको लगता है कि सर मैं पाइथन में जाना चाहता हूं, then you have option of Django, Flask, PHP पे आप जा सकते हैं, hyper text pre processor. Okay, JavaScript, JavaScript में आपके पास ऑप्शन है you should go for Node JS और एक्सप्रेस जेएस, राइट, कि जहां पर आप नोड जेएस को यूज कर सकते हैं, आप एक्सप्रेस जेएस को यूज कर सकते हैं for same type of application. और आप देखिए यहां पर अगर आप थोड़ा सा जावास्क्रिप्ट की बात करें तो जावास्क्रिप्ट एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि आपके फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों में हेल्प कर सकता है। Okay, so again this is one of the good option कि आप एक JavaScript full stack developer बन जाए, जहां पर आप HTML, CSS, JavaScript, Node JS ये टेक्नोलॉजीज पढ़ लें and you will become a full stack web developer. और you can make a combination of Java full stack developer, जहां पर आप HTML, CSS, Java के साथ जावा Full Stack Developer पे जा सकते हैं, पाइथन Full Stack Developer पे जा सकते हैं। देखिए मैंने आपको क्या कहा है, रास्ते तो बहुत हैं बेटा, लेकिन एक रास्ते पे चलना है और अपनी मंजिल तक पहुंचना है, यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भटकना नहीं है। नहीं तो पता चला आपने जावास्क्रिप्ट पढ़ना शुरू करी, आपके दोस्त ने पाइथन पढ़ना शुरू करी, अब वो आपको पाइथन के फीचर बता रहा है, आपका मन फिर डगमगा गया। ये नहीं करना है, क्योंकि हर टेक्नोलॉजी के अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज है। जाएंगे सब एक साथ एक ही जगह पे, रास्ते आपके अपने होंगे और वो आपका लाइकिंग डिसाइड करता है कि आपको कौन सा पाथ लेना है। ठीक है, इसीलिए मैंने आपसे बोला कि यदि आप Web Developer के बारे में सोच रहे हैं एंड you बिल्कुल ब्लैंक हैं, तो आप सबसे पहले dataflair की वेबसाइट पे जाएं, आप वहां जावास्क्रिप्ट के कोर्स को देखें, आप वहां पे एंगुलर के कोर्स को देखें, आप वहां पे मेरे Web Development के कोर्स को देखें, तो आपको समझ में आएगा कि अब मुझे क्या पाथ लेना है। ऑप्शन मैं भी यहां पर आपको बता रहा हूं, है ना, लेकिन लेना जरूर है। तो ये आपके पास एक ऑप्शन है web developer. Then you should go for another option, mobile development. यदि आपको लगता है you want to become a mobile developer, तो Mobile Development में आपके पास ऑप्शन है कि आप नेटिव एनवायरनमेंट में रहना चाहते हैं या क्रॉस प्लेटफॉर्म एनवायरनमेंट में आना चाहते हैं। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? नेटिव एनवायरनमेंट मतलब ये कि यदि आप एंड्रॉइड ऐप बना रहे हैं तो Android app will not run on iOS platform, iOS app cannot be run on Android platform, right? तो यहां पर अगर आपको स्पेसिफिकली एंड्रॉइड ऐप डेवलपर बनना है, then you can start with the Android development, लेकिन then you need to shift on Kotlin, कि एंड्रॉइड और Kotlin ये ऑप्शन है आपके पास, but this technology is specifically use for Android application development. यदि आपको लगता है आपको iOS app developer बनना है, then Objective C से आप शुरू करें, और Objective C के बाद you must be shift on Swift technology. Swift, this is one of the most usable technology to make an iOS application developer. But याद रखिएगा this is a native environment कि अगर आप Kotlin use करते हैं then you can only able to develop Android application, अगर आप स्विफ्ट को यूज करते हैं then you can only able to develop iOS application. लेकिन अगर आपको लगता है you want to develop a cross platform environment के जहां पर आप एक ही ऐप को आप मल्टीपल प्लेटफॉर्म पे रन करना चाहते हैं कि why we should go for, क्योंकि आप देखिए इट्स वेरी टाइम कंज्यूमिंग कि अगर आप एक ऐप एंड्रॉइड के लिए बना रहे हैं देन फिर आप अनदर ऐप उसको डेवलप कर रहे हैं यूजिंग स्विफ्ट, आप उसके सेम एप्लीकेशन आईओएस में बना रहे हैं। But right now most of the developer uses the technology which is support in cross platform independence, right? कि जहां पर हम फ्लटर पे जा सकते हैं which is design by the Google, और will show for go for React Native जो कि फेसबुक ने डिजाइन किया for developing a mobile application, and it's a cross platform, you can say that environment. Cross platform environment मतलब the application which you can design on Flutter can be run on iOS as well as Android platform, and the application you can design using React Native can also be run on any of the platform. So this is again a better and best option for your career कि आप यहां पर भी अपने करियर के बारे में सोच सकते हैं यदि आप Mobile developer के बारे में सोच रहे हैं तो, राइट। देन अनदर ऑप्शन, यदि आपको लगता है कि you want to become a game developer, बड़ा इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, गेमिंग एप्लीकेशन में जाना चाहते हैं, ठीक है, तो आप देखिए गेमिंग एप्लीकेशन मोस्टली अगर आप देखेंगे ना, there are different different types of games are there, और ये जो गेमिंग एप्लीकेशंस हैं, the gaming developer uses two types of engine, या तो वो यूज करते हैं यूनिटी इंजन को या यू यूज करते हैं अनरियल इंजन को। तो यदि आपको लगता है कि यू वांट टू बिकम, देखिए इसके लिए आपको थोड़ा सा डिटेल स्टडी करना पड़ेगी। मैंने आपको क्या बोला है, दिस इज अ एरिया जहां पर आप अपने बारे में सोच सकते हैं ना, थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है, थोड़ी सी डिफिकल्ट, इजी, सारी चीजें यहां पर आपको मिलेंगी, राइट। तो देयर इज एन ऑप्शन, अगर आप अनरियल इंजन पे एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं gaming application, then you must learn C sharp technology. यदि आपको यूनिटी पे जाना है then you must go for the C plus plus. Okay, so this is an option. Again the two more technology available for you for gaming application like Python, Java, यहां पर भी आप जा सकते हैं। पाइथन में अपनी लाइब्रेरीज हैं जिनको यूज करके आप गेमिंग एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं। जावा के पास अपनी लाइब्रेरी है। इन टेक्नोलॉजी को मैंने इसलिए आपको नाम लिया है कि अगर आप ऑलरेडी जावा जानते हैं, अगर आप पाइथन जानते हैं, then why you should go for another technology. आप इन्हीं टेक्नोलॉजी पे स्टक रहिए और जावा में गेमिंग एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हैं, आप पाइथन में गेमिंग एप्लीकेशन पे जा सकते हैं, है ना। तो this is what the option for gaming application. Then another option, अगर आपको लगता है one of the most demandable technology, देखिए डिमांडेबल तो सभी है, लेकिन just after chat GPT, A I M L ने जो एकदम रिजोल्यूशन लिया और एकदम से जो मार्केट चेंज हुआ है, again one of the best career option for you, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि ए I am L पे आपको आना है, then all these courses are freely available on DataFlair website, जो पहले भी मैंने बताए हैं और जो आगे भी बताने वाला हूं, और ये भी, राइट। देन सबसे पहले आप पाइथन पढ़िए, कोर पाइथन पर जाइए, कोर पाइथन को थोड़ा सा बिगिनिंग से एडवांस लेवल पे लेके जाइए, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पाइथन पे जाइए, पाइथन को कंप्लीट करने के बाद after completion of Python at least दो से तीन छोटे छोटे प्रोजेक्ट आप बनाइए and then start to learn NumPy and pandas which is the Python library for AIML application. अब न्यूमेरिकल पाइथन पे जाइए, पांडास एप्लीकेशंस को पढ़िए कि डेटा के साथ किस तरीके से डील की जाती है पांडास को यूज करके, न्यूमेरिकल ऑपरेशंस कैसे परफॉर्म होंगे नमपाई को यूज करके। यदि आपको लगता है आपको मशीन लर्निंग के एल्गोरिथम्स को सीखना है, मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स को इंप्लीमेंट करना है, then scikit learn is the best option for you. यदि आपको लगता है आपको डीप लर्निंग पे जाना है, देखिए स्टेप्स है, these are the steps. आप मशीन लर्निंग समझेंगे तब आपको मशीन लर्निंग की लिमिटेशन समझ में आएगी, तो so that you will go for the deep learning. So that deep learning पे अगर आप जाना चाहते हैं then Keras, TensorFlow, PyTorch, these are the libraries available in Python for application development of related with AI and ML. यदि आपको लगता है आपको डेटा विजुअलाइजेशन पे जाना है, लाइक आपको डेटा को ग्राफिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, चार्ट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, विजुअलाइज करना है, then Matplotlib and Seaborn, these are the two library available in Python. ये इसलिए इजी है, आप देखिए कॉम्प्लेक्स तो सब चीजें होती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका पैकेज एक हैंडसम पैकेज आपको चाहिए, फोर्टी फिफ्टी लाख के पैकेज पे आप सोच रहे हैं, तो कोई भी फोर्टी फिफ्टी लाख के पैकेज पे अगर सोचेगा, ठीक है, तो आसान तो कुछ नहीं होगा ना बेटा, जाना तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी के साथ ही पड़ेगा, लेकिन यहीं से तैयारी करके जाएँगे तो फिर आगे जाके दिक्कत नहीं होगी। नहीं तो फिर एक समय आएगा जब इंजीनियरिंग या जो भी डिग्री आप कर रहे हैं कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद हम सोचना शुरू करेंगे। इससे बेटर है why you not think about your career, है ना। इसीलिए मैं आपको ऑप्शंस बता रहा हूं। Okay, so this is again, और ये this are the library. After completion of your Python आप इन लाइब्रेरीज को सीखेंगे and you will become a I M L developer. लेकिन हर टेक्नोलॉजी में ध्यान रखिए प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट और प्रोजेक्ट। जितने ज्यादा प्रोजेक्ट असाइनमेंट्स आप सॉल्व करेंगे, जितने ज्यादा क्विजेज आप सॉल्व करेंगे, उतना आपके लिए फायदा रहेगा। Okay, so this is one of the option. और यदि आपको लगता है कि you want to become a system software developer, system software developer मतलब you can say that embedded software, right? Embedded software मतलब ये बहुत एक थोड़ा सा डिफरेंट काइंड ऑफ फील्ड है, but again it's an interesting field. तो यदि आपको लगता है आपको ओएस डेवलपमेंट में जाना है, ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलपमेंट में जाना है, सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन, लाइक अगर आपने नाम सुनो कंपाइलर, लोडर, लिंकर, ड्राइवर, ठीक है, तो ये सब वो सॉफ्टवेयर है जो सिस्टम को रन करने के लिए सिस्टम में इंस्टॉल किए जाते हैं, right? Compiler, loader, linker, driver, operating system. यदि आपको लगता है you want to become an embedded system software developer, तो फिर आप सी सी प्लस प्लस पे जा सकते हैं, वी सी प्लस प्लस पे जा सकते हैं, V C plus plus dot net पे जा सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट का जो विंडोज एप्लीकेशन है that designed in V C plus plus dot net, Unix operating system आपने नाम सुना होगा, it's a major part designed in C language, right? तो सी सी प्लस प्लस तो बॉस मैं शुरू से बोलता हूं, द टेक्नोलॉजी जो एवरग्रीन टेक्नोलॉजी जो आपको गेमिंग एप्लीकेशन में भी लेके जा सकती है, जो आपको एम्बेडेड सिस्टम डेवलपमेंट में भी लेके जा सकती है। Even you can also go for Rust, this is a new option in this in this area, right? कि अगर आप एम्बेडेड सिस्टम में जाना चाहते हैं देन एक्सप्लोर करिए आप रस्ट को, this is again the option जो आपको एम्बेडेड सिस्टम की ओर लेके जा सकता है। देन अगेन वर्चुअल रियलिटी एक ऑप्शन है जहां पर हम ए आर वी आर एप्लीकेशन बना सकते हैं, रियलिटी एप्लीकेशन, वर्चुअल रियलिटी आपने देखा होगा ना कि बॉस जैसा वर्चुअल गेम्स आते हैं, आपने देखा होगा देयर आर बच्चे गेम खेलते हैं, they, they wear some mask and something like, और वो वर्चुअल गेम जो चलता है, that virtual game is again popular in the market right now. Okay, you can also go with that. और उसके लिए भी आपको सी शार्प या जो हमने बात की थी ना रियल इंजन की और यूनिटी इंजन की, that the same concept you can use for AR VR application, जिसको हम रियल, वर्चुअल रियलिटी एप्लीकेशंस की बात करते हैं। Okay, so these are the career options available for you. बस डिसाइड करिए कि क्या करना है, और dataflair की वेबसाइट पे आपको सारे courses with free certificate available हैं। तो बस पढ़िए, पढ़िए और पढ़िए और बस पढ़िए, ठीक है, विथ प्रोजेक्ट पढ़िए, ठीक है, क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी को पढ़ना अलग बात है। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, सर्टिफिकेट के लिए कभी भी किसी टेक्नोलॉजी को मत पढ़िए, क्योंकि certificate is only a paper जो आपको कंपनी तक लेके जा सकता है, जो कि इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो केवल आपको कंपनी तक लेके जाएगा, बाकी उसके आगे तो आपका नॉलेज ही लेके जाएगा। इसलिए knowledge with certificate is more important. चलिए तो करेंगे मुलाकात, till then take care, bye bye.